नमस्कार दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं आपकी सेवा में एक बार फिर से हाजिर हूं एक और इंटरेस्टिंग एंड इंफॉर्मेटिव वीडियो लेके। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि वो कौन कौन से इंपॉर्टेंट LICENSE है। अगर आप CANADA आने के बाद विद इन 1 मंथ ले लेते हो तो आपको यहाँ पर कभी ये नहीं सोचना पड़ेगा कि यार मुझे JOB मिलेगी या नहीं मिलेगी, क्योंकि आपके पास 24 आवर्स JOB रहेगी। आप डिसाइड करोगे कि यार मुझे JOB करनी है या नहीं करनी। तो इस वीडियो में एंड तक जरूर बने रहना और ये जान लेना कि आपके लिए कौन कौन से इंपॉर्टेंट LICENSE है। तो सबसे पहला जो मेरे LICENSE है लिस्ट में वो है Driving license. Driving license के बारे में मैं पहले भी बहुत बार बात कर चुका हूँ। इसके ऊपर मैंने बहुत सारी वीडियोस भी डाल रखी है कि आप इंडिया से भी कैसे सीख के आ सकते हैं, लर्न कर सकते हैं। बट फिर से एक बार रिपीट कर रहा हूँ कि Driving license बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपके पास इंडिया का कोई एक्सपीरियंस है तो उसका एब्स्ट्रैक्ट एंड Driving license साथ में लेके आओ। अगर नहीं है तो यहाँ पर आते ही विद इन 1 मंथ आप अपना G1 clear कर लो, क्योंकि आप एलिजिबल हो जाओगे 12 महीने बाद G2 देने के लिए, और जब तक आपकी स्टडीज डन होगी तो आपके पास G licence होगा, तो वो आपके फ्यूचर के लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेगा। और अगर आप ड्यूरिंग स्टडीज G2 license भी ले लेते हो एटलीस्ट, तो वो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा और आप बहुत सारी जॉब्स कर सकते हो उसके थ्रू। जो दूसरा LICENSE है मेरी लिस्ट में वो है Forklift license. Forklift license काफ़ी चीप है वैसे तो माना जाए तो, इतना एक्सपेंसिव नहीं है। नॉर्मली इसकी $350 के नियर अबाउट कॉस्ट रहती है। और आप कोई भी ट्रक ड्राइविंग स्कूल में जाके उनसे बात कर सकते हो, उनको बोल सकते हो कि मुझे फोर्कलिफ्ट का LICENSE चाहिए, और वहां पर आपको 1 से 2 दिन की ट्रेनिंग मिलेगी और राइट वे वहीं से आपको LICENSE मिल जाएगा। अगर हम इसमें पे की बात करें तो 18 से $20 आप घंटे के ईजिली बना सकते हो। और इसमें आपको बहुत ज़्यादा फिजिकल वर्क या हार्ड वर्क करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि भाई एक जगह से सामान उठा के दूसरी जगह पे ही तो रखना है, और वो भी फोर्कलिफ्ट से रखना है, तो कोई फिजिकल वर्क तो हुआ नहीं उसमें। तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप आते ही ये वाला LICENSE ले लो ताकि आपको इजी JOB मिल जाए, क्योंकि हर फैक्ट्री में, हर एजेंसी में कहीं भी जाओगे आप तो वहाँ पर फोर्कलिफ्ट ड्राइवर्स की नीड रहती है, हमेशा उनको 24 आवर्स ड्राइवर चाहिए। तो ये वाला LICENSE जरूर लेके रखना। उसके बाद जो तीसरा LICENSE है वो है मेरी लिस्ट में सिक्योरिटी का LICENSE. Security license यहाँ पे इतना पॉपुलर है, हर एक बंदा ये सोचता है कि मैं सिक्योरिटी का LICENSE लेके रखूं, क्योंकि यहाँ पर सिक्योरिटी की बहुत डिमांड रहती है। आप कहीं भी जाओगे, किसी भी हॉस्पिटल के सामने जाओगे, किसी मॉल में जाओगे, कहीं भी किसी भी जगह जाओगे तो आपको वहां पर सिक्योरिटी गार्ड्स जरूर मिलेंगे। और कुछ तो ऐसी जगह होती है जहां पर आपने गाड़ी लेके जाना और गाड़ी में सो के घर पे वापस आ जाना है, और वहां पर आपको ईजी मनी मिलती है। और इसमें बहुत ज़्यादा हार्डवर्क की कभी भी जरूरत नहीं होती, आपको फिजिकल वर्क करने की बहुत ज़्यादा जरूरत नहीं है, आप साथ साथ स्टडीज़ कर सकते हो और ये भी काम कर सकते हो। तो ये एक बहुत अच्छा ऑप्शन है कि आप सिक्योरिटी का LICENSE आते ही अपने पास लेकर रखो। और सिक्योरिटी के LICENSE की कॉस्ट भी नॉर्मली $300 to $350 रहती है। अब आप पूछोगे कि हमें इनके बारे में पता कैसे चलेगा कि हम कहाँ से ये LICENSE ले सकते हैं, कैसे अप्लाई कर सकते हैं। तो अगर आप इन LICENSE के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो मैं इसका लिंक मेरी डिस्क्रिप्शन में छोड़ देता हूँ, वहां पर सिंपली आप उन पर क्लिक करना और वहीं से आपके ओपन हो जाएगा पेज और आप अप्लाई कर सकते हो। इसके बाद जो चौथा LICENSE है मेरी लिस्ट में वो है स्मार्ट सर्व का LICENSE.
अब पहले तो हमें ये नहीं पता होता कि स्मार्ट सर्व का LICENSE होता क्या है, तो मैं आपका ये डाउट क्लियर कर दूं कि स्मार्ट सर्व का LICENSE होता है, जैसे बारटेंडर का LICENSE होता है वो स्मार्ट सर्व का LICENSE होता है। और नॉर्मली यहाँ पर कहीं भी कोई भी पर्सन अगर लीकर सर्व कर रहा है तो उसके पास मैंडेटरी है कि उसके पास स्मार्ट सर्व होना चाहिए। अगर स्मार्ट सर्व नहीं है तो आप लीगल तरीके से लीकर नहीं सर्व कर सकते। एंड दूसरी बात, इस LICENSE की अगर कॉस्ट की बात करें तो ओनली $45 इसकी कॉस्ट है। एंड 3 से 4 घंटे ऑनलाइन ट्रेनिंग है। ऑनलाइन ट्रेनिंग में आप अपना पेपर क्लियर करो और आपको LICENSE मिल जाएगा। बताओ, इतना ईजी है। और इसमें अगर इनकम की बात करें तो मिनिमम तो आपको हर जगह पेड होगा ही होगा, मिनिमम से कम तो कोई देता ही नहीं है। और उसके बाद एक्स्ट्रा जो टिप है वो आपके मिनिमम जितना भी आपको वेज मिल रहा है उससे ऊपर आपकी टिप बन जाती है। तो आप देखो कि अगर $15 आपके मिनिमम वेज मिल रहा है और $15 अगर आपकी टिप बन रही है तो $30 पर आवर कहीं भी नहीं मिलते। बहुत अच्छी जॉब है ये और बहुत सारे लोग ये LICENSE लेके रखते हैं और जॉब करते हैं और काफ़ी मनी भी अर्न करते हैं इसमें। तो दोस्तों, इन 4 LICENSE के बारे में मैंने रिसर्च की थी। अगर कोई भी बंदा, किसी भी डिग्री की जरूरत नहीं है, डिप्लोमे की जरूरत नहीं है, कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, आपको सिंपल ट्रेनिंग करनी है और ये वाले LICENSE ले लेने हैं और आपको कभी भी काम की कमी नहीं आएगी CANADA में। एंड उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आप लोगों के लिए हमेशा की तरह हेल्पफुल थी, आपको थोड़ी इन्फॉर्मेशन जरूर मिली होगी इस वीडियो के थ्रू एंड आपके फ्यूचर में ये हेल्प करेगी। साथ में यार अगर आप हमारे चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हो और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब वगैरह कर लो यार, बेल आइकन पे क्लिक कर दो, लाइक बटन दबा दो, कमेंट करके वीडियो में बताओ कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। और साथ में आप हमें भी सजेस्ट कर सकते हो कि आपको किन टॉपिक्स पे वीडियो चाहिए, किन चीज़ों के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए, ताकि हम उन चीज़ों के बारे में भी और इन्फॉर्मेशन लेके आते रहें आप लोगों के लिए। तो चलिए आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक नमस्कार।